तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ, मैं UMT Pro के बारे में लेकर के आया हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो SPD CPU के बारे में है। जैसा कि पहले के वीडियो मैंने आपको बताया था कि हमारे पास जो क्वालकॉम CPU आते हैं उसको हम लोग कैसे रिपेयर करते हैं, लेकिन आज जो मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ वो हमारे पास जो SPD CPU आते हैं, SPD CPU को रिपेयर करना है, SPD CPU repair by UMT Pro, मतलब UMT Pro के माध्यम से हम लोग SPD CPU को कैसे रिपेयर करेंगे उसका तरीका जो है आज हम आपको सिखाने वाले हैं, आज बताने वाले हैं। सबसे पहली बात क्या है, SPD CPU में <coughs> जितने भी हमारे छोटे मोबाइल फ़ोन आते हैं, जैसे हमारे पास ये कीपैड कैटेगरी के मोबाइल फ़ोन आते हैं, सैमसंग के जो छोटे मोबाइल फ़ोन आते हैं, अगर ऐसे मोबाइल फ़ोन में यदि कोई भी लॉक लगा है तो उस लॉक को खोलने के लिए अगर आप उस मोबाइल फ़ोन में Flashing कर देते हैं तो Flashing करने से उस मोबाइल फ़ोन को लॉक भी खुल जाता है। हम आज आपको वीडियो के माध्यम से पूरा स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कैसे मोबाइल फ़ोन में Flashing करने से हमारे मोबाइल फ़ोन का लॉक खुल जाता है, उसका तरीका क्या होता है, उसका स्टेप क्या होता है, ये मैं आज आपको करके भी दिखाऊंगा और आपको सिखाऊंगा भी। तो SPD CPU को कैसे यूज किया जाता है, या SPD CPU को ही हम लोग अब एक और नया नाम आ गया है जिसको हम लोग बोलते हैं यूनिसॉक। ये अगर SPD CPU लिखा हुआ है और यहाँ यूनिसॉक लिखा हुआ है तो इसका मतलब एक ही बात है। तो SPD CPU को कैसे रिपेयर किया जाएगा इसके बारे में दोस्तों आज हम लोग सीखने वाले हैं कि SPD CPU को रिपेयर करने का तरीका क्या है या SPD CPU को कैसे रिपेयर किया जाएगा। SPD CPU में रिपेयर करने के लिए आपको अपने डोंगल में जाना पड़ेगा। कहाँ पर जाना पड़ेगा? डोंगल में जाना पड़ेगा। डोंगल के बाद आपको इंस्टॉलर में जाना पड़ेगा। इंस्टॉलर में जाकर के यूनिसॉक वाला जो टूल्स है इसको आपको क्या करना पड़ेगा, डाउनलोड करना पड़ेगा। जब आप इसको डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपका टूल इंस्टॉल होकर के आपकी स्क्रीन में आ जाएगा। स्क्रीन में इंस्टॉल होने के बाद फिर वो टूल, वो सॉफ्टवेयर, वो सारा कुछ काम करना शुरू कर देगा। तो चलिए हम बात करते हैं इसका यूज कैसे करेंगे, क्या तरीका है। सबसे पहली बात हमको डोंगल लेना है, डोंगल को अपने सिस्टम में कनेक्ट करना है। चलिए हम लोग सिस्टम में चलते हैं, अपने टीवी स्क्रीन पे चलते हैं। सिस्टम अभी कनेक्ट नहीं हुआ, हम लोग सिस्टम को दोबारा कनेक्ट करते हैं। सिस्टम को केबल के माध्यम से कनेक्ट करेंगे, आपका सिस्टम कनेक्ट होना चाहिए। नहीं कनेक्ट हुआ, क्या रीजन है चेक करते हैं ज़रा।
सिस्टम की कनेक्टिविटी को हम लोग चेक करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, डोंगल को सिस्टम में कनेक्ट करेंगे और कैसे काम करेंगे, कैसे मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करेंगे, ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सबसे पहले क्या करना है, डोंगल को आपको सिस्टम में कनेक्ट कर देना है। देखिए ये हमने सिस्टम में कनेक्ट कर दिया। सिस्टम में कनेक्ट करने के बाद सबसे पहले क्या करना है, आपको यूएमटी सपोर्ट में जाना है। यूएमटी सपोर्ट में जाना है। पहले हम लोग इंटरनेट को कनेक्ट कर लेंगे। हमारे मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट की कनेक्टिविटी नहीं थी तो इस कारण से नहीं खुल रहा था, इंटरनेट कनेक्ट हो गया है। फिर से दोबारा इसको क्लोज करेंगे, ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे हमारा सॉफ्टवेयर हमारी स्क्रीन पे खुल जाएगा। सॉफ्टवेयर स्क्रीन में खुलने के बाद फिर हम लोग कहाँ पर जाएंगे, इंस्टॉलर में जाएंगे। इंस्टॉलर में जाने के बाद अगर आप देखेंगे तो हमारा SPD CPU के लिए जो ऑप्शन आता है, मैं आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब करके बताता हूँ, डिटेल में बताता हूँ। ये देखिए, ये हमारा SPD CPU के लिए ऑप्शन आता है कि जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं जिसके अंदर SPD CPU लगा होता है, जैसे आईटेल का है, लावा का है, या और भी जो मोबाइल फ़ोन आते हैं, मोस्टली जो मोबाइल फ़ोन चल रहे हैं, या सैमसंग का मोबाइल फ़ोन है, Keypad मोबाइल फ़ोन है, अगर उसके अंदर SPD CPU लगा हुआ है तो SPD CPU के लिए आप ये यूनिसॉक वाला जो है SPD CPU के लिए दिया हुआ है, इसको आप यूज करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इसको आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप इसको इंस्टॉल करेंगे। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ आपको कैसे डाउनलोड करेंगे। इस पर क्लिक किया, स्टार्ट, ये आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है। डाउनलोड होने में थोड़ा सा समय लगेगा, वेट करेंगे। यूनिसॉक जो मोबाइल फ़ोन आता है उसको कैसे डाउनलोड करेंगे उसका तरीका मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या किया, हमने इसको डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने के बाद फिर हम लोग कहाँ पर चले जाएंगे, लोकेशन में जाएंगे। लोकेशन में जाने के बाद यहाँ पर ये हमारा डाउनलोड हो गया, इसको हम क्लिक करेंगे और सबसे पहले इस बार एक्सट्रैक्ट here करेंगे। जैसे आप इसको एक्सट्रैक्ट here करेंगे तो एक्सट्रैक्ट here करने के बाद पूरा हमारा टूल ओपन हो जाएगा, टूल खुल जाएगा। टूल खुलने के बाद आप देखिए कहीं पर यहाँ पर इंस्टॉलर का ऑप्शन आ रहा होगा, ये देखिए हमारा ऑप्शन आ रहा है, यस।
<coughs> यस, आप इसको इंस्टॉलिंग पे लगा देंगे। जैसे इंस्टॉलिंग पे लगा देंगे तो आपका इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा। और आपका जैसे इंस्टॉलेशन चालू हो जाता है, इंस्टॉलेशन चालू होने के बाद आप इंस्टॉल करके पूरा यूज करेंगे। फिनिश। तो ये दोस्तों मैंने क्या कर दिया, इसको इंस्टॉल कर दिया है। इंस्टॉल करने के बाद हम लोग इसको क्लोज करेंगे, एग्जिट। हम देखेंगे कहीं पर हमारा यूनिसॉक का जो सॉफ्टवेयर है इंस्टॉल होकर के आ गया होगा। आप गौर से देखेंगे, सारे सॉफ्टवेयर को ओपन करेंगे, one by one by one by करके ओपन करेंगे। कहीं दिख रहा है आपको यूनिसॉक क्लिक करके आएगा, एक ऑप्शन बन के आएगा। ये हमारा सैमसंग का है, ये देखिए ये ऑप्शन आ गया ना, इसमें लिखा हुआ अल्टीमेट यूनिसॉक मॉड्यूल। इसे आप ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे तो आपकी स्क्रीन में ऐसा सॉफ्टवेयर खुल के आ जाएगा। ओके, ये आपके स्क्रीन में ऐसा सॉफ्टवेयर खुल के आ चुका है। यहाँ पर हम लोग SPD CPU के जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन है, सारे मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं। दोस्तों मैं आपको पहले इसके सारे फीचर के बारे में बताता हूँ। सबसे पहला जो फीचर आता है ये डायग्नोस्टिक का फीचर आता है, जिसमें आपको डायग्नोस्टिक का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर कोई ज़्यादा हमारा खास हमारे लिए नहीं रहता। दूसरा ऑप्शन होता है फ्लैश मोड टैब का ऑप्शन आता है। यहाँ पर जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन को, जैसे आईटेल का फ़ोन आया तो आईटेल ले लिया, आईटेल के बाद जो भी मॉडल आता है उस मॉडल को ले सकते हैं। मॉडल लेने के बाद यहाँ पर ऑप्शन जाएंगे तो यहाँ पर देखिए रिमूव एफ आर पी का ऑप्शन आता है, सेफ मोड फॉर्मेट का ऑप्शन आता है। उसके बाद एग्जीक्यूट कर देंगे, एक ऑपरेशन जैसा चलेगा, फ़ोन को कनेक्ट करा देंगे और आपका मोबाइल फ़ोन फ्लैश हो जाएगा, फॉर्मेट हो जाएगा और आपका मोबाइल फ़ोन पूरा साफ हो जाएगा, सही से लॉक खुल जाएगा, आपका काम करना शुरू कर देगा। उसके बाद ये फर्मवेयर फ्लैशर का ऑप्शन आता है। यहाँ पर आप देखेंगे ओपन पैक फाइल का ऑप्शन आता है। यहाँ पर हम लोग पैक फाइल को लोड करते हैं। पैक फाइल को लोड करने के बाद उसके मोबाइल फ़ोन को फ्लैश कर लेते हैं। ये A D B fast boot mode दिया है कि आप मोबाइल फ़ोन को, जितने भी ऐसे मोबाइल फ़ोन आते हैं जो SPD CPU के मोबाइल फ़ोन आते हैं, उस फ़ोन को फास्ट बूट मोड में कनेक्ट कराएंगे। फास्ट बूट मोड में कनेक्ट कराने के बाद आप उसको रिमूव एफ आर पी पे जैसे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल फ़ोन का एफ आर पी हट चुका होगा, मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट हो चुका होगा। तो ये तरीका दोस्तों है जिसके माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन में आप फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हैं, एफ आर पी हटा सकते हैं, पासवर्ड को तोड़ सकते हैं, Unlocking कर सकते हैं। जैसे मेरे पास एक मोबाइल फ़ोन आया है, इस मोबाइल फ़ोन पर मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। ये मेरे पास मोबाइल फ़ोन है, कीपैड का मोबाइल फ़ोन है। इस मोबाइल फ़ोन के अंदर लॉक लगा है। ये दोस्तों हमारे क्लास का प्रैक्टिकल का मोबाइल फ़ोन होता है। ऐसे मोबाइल फ़ोन पर बच्चे लॉक लगाते हैं, लॉक खोलते हैं, प्रैक्टिकल करते हैं। हम भी आपको करके दिखा रहे हैं। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये एक मेथड है। इस मेथड के माध्यम से जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं या जो भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को हम लोग इजीली बहुत आसान तरीके से मोबाइल फ़ोन को फ्लैश कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। एग्जाम्पल सी बात आती है, जैसे मेरे पास ये मोबाइल फ़ोन है, आईटेल का मोबाइल फ़ोन है। इस मोबाइल फ़ोन को जो हमने चालू किया तो चालू करने के बाद इसमें पासवर्ड लगा हुआ है। अगर आप गौर से देखेंगे, जब हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन होगा तो हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन होने के बाद ये पासवर्ड मांगेगा। ये देखिए स्क्रीन पे पासवर्ड मांग रहा है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस पासवर्ड को ब्रेक करेंगे, पासवर्ड को तोड़ेंगे। मैं आपको पूरा इस वीडियो में पासवर्ड को तोड़ करके दिखाता हूं और आपको तरीका बताता हूं। आप लोग भी जितने भी सारे स्टूडेंट हैं, जिन लोगों के पास डोंगल है, यूएमटी प्रो डोंगल है, यूएमटी डोंगल है, वो अपना आसानी से इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद SPD CPU को आराम से रिपेयर करेंगे, जिसमें कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए हम बात करते हैं कि वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इसको लॉक तोड़ के दिखाता हूँ। इस लॉक को तोड़ने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मोबाइल फ़ोन को आपको बंद करना पड़ेगा। ये मोबाइल फ़ोन बंद कर दिया। उसके बाद अब आपको देखना है ये मॉडल कौन सा है। जैसे मैंने देखा इसके अंदर आईटेल छप्पन जीरो आठ लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? आईटेल छप्पन जीरो आठ। आप गौर से देखेंगे तो इसमें देखो दिख करके आता है आईटेल छप्पन जीरो आठ। तो हम लोग क्या करेंगे, ये हमारे पास मॉडल कौन सा है, आईटेल छप्पन जीरो आठ। इसमें लिखा हुआ आईटेल छप्पन जीरो आठ। तो हम लोग क्या करेंगे, छप्पन जीरो आठ का फ्लैश फाइल को डाउनलोड करेंगे। चलिए हम बात करेंगे फ्लैश फाइल को कैसे डाउनलोड करेंगे, ये भी तरीका क्लियर हो जाएगा। दूसरी बात क्या है कि कहाँ से डाउनलोड करेंगे, क्या तरीका होगा, क्या सिस्टम होगा, आप लोग कैसे करेंगे, ये भी यहाँ पर गए। सबसे पहली बात अपने मोबाइल गुरु साइट को ओपन करेंगे। मोबाइल गुरु फोर, ये हमारी एक वेबसाइट आती है जो हमारे मोबाइल फ़ोन के संबंधित जितने भी सारे सॉफ्टवेयर हैं वो सारे सॉफ्टवेयर को प्रोवाइड कराने का काम करती है। इसमें आप जाएंगे, इसमें आप सबसे पहले आप देखें कहीं ना कहीं हमको सॉफ्टवेयर चाहिए, फ्लैश फाइल चाहिए, तो कहीं ना कहीं फ्लैश फाइल का ऑप्शन आता है। फ्लैश फाइल को ओपन करेंगे। जब फ्लैश फाइल को ओपन करेंगे तो हमारी स्क्रीन में ऐसा फ्लैश फाइल ओपन होकर के आ जाएगा। इसमें देखेंगे हमको आईटेल का सॉफ्टवेयर चाहिए तो ये आईटेल लिखा हुआ है। आईटेल में क्लिक करेंगे तो ऐसा सॉफ्टवेयर आपके स्क्रीन में खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आप इसको ऊपर नीचे करेंगे, ऊपर नीचे करने के बाद ये ऊपर नीचे करके देख रहे हैं कि इसमें आईटेल छप्पन जीरो आठ कहाँ लिखा हुआ है। इसको आप और ऊपर करेंगे, छप्पन जीरो आठ, ये देखिए छप्पन बीस हो गया, यहीं पर कहीं छप्पन जीरो आठ हो गया। ये देखिए, ये दोस्तों आपका फाइल दिया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ आईटेल I T छप्पन जीरो आठ। इस फाइल को आप लोग क्या करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर फाइल का ऑप्शन आता है, इस पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। इसी फाइल को आप चाहें तो एस पी डी अपग्रेडर से भी फ्लैश कर देते हैं, तब भी आपका मोबाइल फ़ोन में फ्लैश हो जाएगा, लॉक खुल जाएगा। लेकिन आज दोस्तों जो हम लोग जो सीखने वाले हैं वो हम लोग टूल के माध्यम से सीखने वाले हैं कि टूल के माध्यम से हम लोग कैसे Unlocking करेंगे या टूल को रिपेयर करने का तरीका क्या है, उसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं। तो ये हमारी फाइल क्या है, अगर देखेंगे हमारी डाउनलोड हो चुकी है, फाइव पॉइंट थ्री एम बी की फाइल होती है। इस फाइल को हम लोग ओपन करेंगे। फाइल ओपन करने के बाद फाइल को कॉपी करेंगे, कट कर लिया, कट करने के बाद क्लोज किया, इसको भी मिनिमाइज़ किया, ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है इसको भी हमने मिनिमाइज़ कर लिया। हमने यहाँ पर एक फाइल, एक डेस्कटॉप में एक फोल्डर बनाया, इस फोल्डर का नाम रख दिया आईटेल छप्पन जीरो आठ फाइल। इस नाम से मैंने फोल्डर क्रिएट कर दिया। फोल्डर क्रिएट करने के बाद अब फोल्डर के अंदर हम लोग फाइल को रख लेंगे। जैसे फाइल को रख लेंगे फिर फाइल को हम लोग क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट here करेंगे। ये फाइल देखिए बंद फाइल होती है, इसको खोलेंगे। अगर फाइल को खोलेंगे नहीं तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। सेलेक्ट करते समय यहाँ पर आपको फोल्डर खुल के आ चुका है। आप उस फोल्डर को ओपन करेंगे, इसके अंदर आप अपनी फाइल के अंदर जाएंगे। ये तो हमारी देखिए डॉट पैक नाम से फाइल होती है। जितने भी SPD CPU को मोबाइल फ़ोन होते हैं, सारे SPD CPU को मोबाइल फ़ोन का जो फाइल का एक्सटेंशन होता है वो डॉट पैक नाम से फाइल का एक्सटेंशन होता है। किस नाम से होता है दोस्तों? डॉट पैक नाम से। तो हम लोग क्या करेंगे, इस फाइल को लोड करेंगे। फाइल को लोड करने के लिए सबसे पहली बात हमारा टूल ओपन किया। टूल ओपन होने के बाद आप कहाँ पर जाएंगे, फर्मवेयर फ्लैशर में जाएंगे, यहाँ पर ओपन पैक फाइल में जाएंगे। जब ओपन पैक फाइल में जाएंगे तो आपको डेस्कटॉप में जाना पड़ेगा। डेस्कटॉप के अंदर हमने एक फाइल को सेव कर रखा है आईटेल छप्पन जीरो आठ फोल्डर के अंदर। यहाँ पर कहीं देखेंगे आईटेल छप्पन जीरो आठ ये फाइल है, इसको ओपन करेंगे, ये फाइल हमारी लोड हो जाएगी। अगर आप देखेंगे टूल पे हमारी फाइल लोड हो चुकी है। जब टूल पे फाइल लोड हो जाएगी तो इसको उठा करके आप ऐसे साइड में रख देंगे। अब सबसे पहले बात क्या करेंगे, आप डिवाइस मैनेजर में जाएंगे। कहाँ पर जाएंगे? डिवाइस मैनेजर में। डिवाइस मैनेजर में इसलिए जाएंगे, आप देखेंगे कि आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हो रहा है कि नहीं कनेक्ट हो रहा है। अगर आपका मोबाइल फ़ोन कनेक्ट नहीं हो रहा है तब तक आप मोबाइल फ़ोन के अंदर सॉफ्टवेयर नहीं कर सकते। तो आप मैनेज में जाएंगे। मैनेज में जाने के बाद आप डिवाइस मैनेजर में जाएंगे। डिवाइस मैनेजर में जाने के बाद आप सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को आप कनेक्ट कराएंगे। मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट कराने के बाद देखेंगे कि आपका मोबाइल फ़ोन पोर्ट बना रहा है कि नहीं बना रहा है। पोर्ट बनाने के लिए जितने भी सारे कीपैड के मोबाइल फ़ोन आते हैं, तो कीपैड मोबाइल फ़ोन का जो बूट की होता है, या तो ओके वाला बटन होता है, या तो बीच वाला ओके बटन होता है, या तो बैक होता है, या तो जीरो नंबर होता है, या तो कॉलिंग नंबर होता है। इन्हीं में से कहीं ना कहीं हमारा बूट बटन छुपा होता है। अगर आपको बूट बटन नहीं मिलता तो एक एक करके सारी बटन को दबा लें। इससे ये चेक कर सकते हैं कि हमारा मोबाइल फ़ोन कौन सी बटन से पोर्ट बना रहा है। तब हम जब फाइल को स्टार्ट करेंगे तो फाइल स्टार्ट करते समय हमको कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत ना आए। तो सबसे पहली बात हमने ओके वाली बटन को दबाया। ओके वाली बटन को दबाने के बाद फिर हमने फ़ोन को कनेक्ट कराया। जैसे फ़ोन को कनेक्ट कराएंगे तो देखिए हमारा पोर्ट बना चुका है S P D com seven. किस नाम से पोर्ट बनाया दोस्तों? S P D com seven. मतलब इसके अंदर पहली बात तो एस पी डी का सी पी यू लगा हुआ है, कॉम सेवन नाम से पोर्ट बनाया है।
तो इससे हम तो दो बातें क्लियर होती हैं। पहली बात तो ये क्लियर हो जाती है कि इसके अंदर SPD CPU लगा है। दूसरी बात ये क्लियर हो जाती है कि आपका मोबाइल फ़ोन कंप्यूटर से कनेक्ट हो चुका है। तीसरी बात ये क्लियर हो जाती है कि आपके कंप्यूटर के अंदर प्रॉपर ड्राइवर है। अगर प्रॉपर ड्राइवर है तभी दोस्तों पोर्ट बनाएगा, वरना पोर्ट नहीं बनाएगा। चलिए हम लोग आगे चलते हैं कि हमारा कैसे काम करेंगे। ये हम सॉफ्टवेयर पे अपने गए, फाइल को हमने लोड कर रखा है। इस मोबाइल फ़ोन के अंदर लॉक लगा हुआ है। देखिए मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ एक बार, ये हमारे मोबाइल फ़ोन में लॉक लगा हुआ है। ये देखिए लॉक लगा हुआ है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस मोबाइल फ़ोन को हमने फिर से कनेक्ट किया। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर ओपन फैक्ट फाइल पर लोड कर दिया। यहाँ पर फ्लैश फ़ोन का ऑप्शन आता है, फ्लैश फ़ोन पर क्लिक कर देंगे तो वो बोलेगा फ़ोन को कनेक्ट कराएं, कीप अनटिल बूट की। ये देखिए हमारा स्क्रॉलिंग जैसा ऑप्शन चल पाएगा, मतलब इतने टाइमिंग के अंदर फ़ोन को आपको कनेक्ट करा देना है। हमने इसको लगाया, जैसे बूट की दबाएंगे तो आपका फ़ोन कनेक्ट होगा और आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर Flashing क्या हो जाएगी, चालू हो जाएगी। देखिए ये आपके मोबाइल फ़ोन में Flashing चालू हो गई है। यहाँ लिखा स्टार्ट राइट, क्या लिखा हुआ है, स्टार्ट राइट, मतलब आपके फ़ोन में फाइल राइटिंग चालू हो गई है, फाइल चढ़ना, फाइल लोड होना, ये स्टार्ट हो गया है। अब ये पूरा जब फाइल इंस्टॉल हो जाएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में डिटेल आ जाएगा कि आपके मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर चढ़ चुका है और आपका मोबाइल फ़ोन रीस्टार्ट हो चुका हो चुका हंड्रेड person फॉर्मेटेड ओके। आपके मोबाइल फ़ोन में फाइल राइट हो गई, फ़ोन छोड़ दिया। आप आपको क्या करना है, केबल को हटा देना है। केबल को हटा देने के बाद यहाँ पर देखिए डन लिख के आ गया, Flashing डन, आपके मोबाइल फ्लैश हो चुका है, फॉर्मेट ओके, आपका मोबाइल फ़ोन फॉर्मेट भी हो चुका है। ये देखिए आपका मोबाइल फ़ोन चालू हो गया है, ओके। ये देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का लॉक खुल चुका है। तो ऐसे जितने भी सारे मोस्टली Keypad मोबाइल फ़ोन आते हैं, तो Keypad मोबाइल फ़ोन को आप लोग UMT Pro dongle के माध्यम से आसानी से अनलॉक कर सकते हैं। सिर्फ क्या करना है, आपको फाइल को इंटरनेट से डाउनलोड करना है, गूगल से, मोबाइल गुरु फोर से या किसी भी वेबसाइट से आपको फाइल को डाउनलोड करना है। और फाइल को डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, उसको मोबाइल फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर देना है। मोबाइल फ़ोन को इंस्टॉल करने के लिए आप SPD अपग्रेडर या ऐसे कई सारे जो टूल्स हैं उनका यूज करते हैं। अगर आपको टूल नहीं मिलता किसी कारणवश तो आप लोग अपने डोंगल का यूज कर सकते हैं और डोंगल के माध्यम से मोबाइल फ़ोन को आप फ्लैश कर सकते हैं। तो आज आपको दोस्तों मैंने आपको बताया हुआ है कि किस तरीके से हमारे पास जो Keypad मोबाइल फ़ोन आते हैं तो Keypad मोबाइल फ़ोन को हम लोग डोंगल के माध्यम से कैसे फ्लैश करते हैं, या उसको फ्लैश करने का तरीका क्या होता है, या फ्लैश करने का सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में मैंने आपको पूरा आपको वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताया हुआ है।
तो दोस्तों ये जितनी भी सारी मैं आपको वीडियो बनाता हूँ ये सारी आपके लिए हेल्प के लिए वीडियो होती हैं, ताकि हम आप सर इन सब चीज़ों के बारे में बहुत अच्छे से सीख सकें और अच्छी तरीके से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग संबंधित जो भी प्रॉब्लम आती है उन सारी प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकें। तो दोस्तों मैंने आज आपकी वीडियो के माध्यम से मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, हमने आपको डोंगल के माध्यम से जो भी सारे हमारे पास मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन को कैसे रिपेयर किया जाएगा, इस UMT डोंगल के माध्यम से आपको हमने Qualcomm CPU, Qualcomm CPU, MediaTek CPU, SPD CPU, SPD को तो मैंने आज ही आपको बताया हुआ है, सैमसंग, इतने सारे मोबाइल फ़ोन को आप इस डोंगल के माध्यम से बहुत आसान तरीके से आप मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो ये डोंगल समथिंग अड़तीस सौ चार हज़ार रुपये का अप्रॉक्स में डोंगल आता है। इस डोंगल को आप मंगाना चाहें तो आप मंगा सकते हैं और इस वीडियो के माध्यम से आप सीख सकते हैं। हमने आपको क्वालकॉम सीपीयू को रिपेयर करने का तरीका क्या है, जिसमें M I, Oppo, Vivo, Realme के जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं, मीडियाटेक सीपीयू के जो मोबाइल फ़ोन आते हैं, SPD CPU के मोबाइल फ़ोन आते हैं, सैमसंग कंपनी के मोबाइल फ़ोन आते हैं, तो उनको हम लोग कैसे फ्लैश करेंगे, कैसे रिपेयर करेंगे, उसके बारे में हम लोग वीडियो के माध्यम से हम लोग सीखेंगे। सारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालने का तरीका सीखेंगे, उनको फ्लैश करने का तरीका सीखेंगे, उस मोबाइल फ़ोन में अनलॉक करने का तरीका सीखेंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरा बताया हुआ है। ये मैंने आपको स्क्रीन पर नंबर दिया हुआ है, अगर आपको कोई भी डोंगल मंगाना है तो इस डोंगल पे आप मंगा सकते हैं, इस नंबर पर कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। और अगर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग से संबंधित अगर आप कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों तरीके से मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करना हम लोग यहाँ पर आपको सिखाते हैं। तो बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की जो भी कंप्लीट ट्रेनिंग होती है वो हम आपको ए से लेकर जेड तक ट्रेनिंग देते हैं। तो दोस्तों ये जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका क्या है, मोबाइल फ़ोन रिपेयर करने का सिस्टम क्या है, या मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कनेक्टिविटी या काम करने का तरीका क्या है, हम लोग आपको ए से लेकर जेड तक सारे फ़ोनों के बारे में आपको सिखाते हैं। चाहे मोबाइल फ़ोन में किसी भी तरीके की किसी भी समस्या, कैसी भी प्रॉब्लम क्यों ना हो, ए से लेकर जेड तक आपको ट्रेनिंग मिलता है। तो आज दोस्तों मैंने आपको कीपैड मोबाइल फ़ोन का या SPD CPU का जो भी मोबाइल फ़ोन आता है उस मोबाइल फ़ोन को कैसे ठीक किया जाएगा, उसको ठीक करने का तरीका क्या है, ये आज की वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो में आपको दिया हुआ है। वीडियो थोड़ा सा जब मैं आपको बनाता हूँ थोड़ा सा वीडियो लंबा हो जाता है, ताकि इसलिए लंबा हो जाता है उसका कारण ये है कि हम आपको सारी चीज़ें ए से लेकर जेड तक अच्छे से आपको समझा पाएँ, अच्छे से ए से जेड तक आपको क्लियर कर पाएँ। और अगर आप वीडियो देखते हैं तो वीडियो देख करके उस मोबाइल फ़ोन की सारी प्रॉब्लम को हल भी कर पाएँ, ताकि आपको समझ में आए और ये समझ में आए कि मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग को सीखना कितना आसान है और कितना आसान तरीके से इन सब चीज़ों को सीखा जा सकता है। तो ये हमारे सॉफ्टवेयर का UMT Pro का हमारा लास्ट वीडियो था। <coughs> अब उसके बाद हम लोग चलेंगे किसी नए डोंगल की तरफ, जैसे मेरिकल थंडर जो है उसको कैसे ऑपरेट करते हैं, या उसके माध्यम से कैसे मोबाइल फ़ोन में Unlocking Flashing या सॉफ्टवेयर की रिपेयरिंग करी जाती है, या अनलॉक टूल के माध्यम से कैसे रिपेयर किया जाता है, यूएफआई बॉक्स को कैसे यूज किया जाता है। तो और भी जितने भी सारे टूल्स हैं वो सारे टूल्स से संबंधित मैं आपको डेमो वीडियो दूंगा, ताकि आप उनके वीडियो के माध्यम से आप सब चीज़ों को अच्छे से सीख सकें, समझ सकें और ये समझ सकें कि मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग करना या मोबाइल फ़ोन से संबंधित सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम को रिपेयर करना कितना आसान है, कितना सरल है, कितना सरल तरीके से मोबाइल फ़ोन को रिपेयर किया जाता है, या रिपेयरिंग करने का कॉन्सेप्ट है। तो ये दोस्तों मैंने आपको वीडियो के माध्यम से आपको मैंने समझाया हुआ है। तो, तो वीडियो को अच्छे से देखें, समझें, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पर संपर्क करें। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो भी आप संपर्क कर सकते हैं। और जब भी आप दिन में फ्री होते हैं तो पहली बात तो 8, 10, 15, 20 वीडियो को वॉच करें। वॉच करने के बाद फिर आप डिसाइड करें कि हमको सीखना चाहिए कि नहीं सीखना चाहिए। ये जो अपना ट्रेनिंग सेंटर पड़ता है ये कानपुर उत्तर प्रदेश में पड़ता है, जहाँ से कानपुर स्टेशन से नियर अबाउट कानपुर स्टेशन से समथिंग देखा जाए तो 200-300 मीटर है। आप आराम से पैदल वॉकिंग डिस्टेंस से आप लोग आ सकते हैं। यहाँ पर रहने वहने की सारी हॉस्टल सुविधा मिल जाती है और खाने पीने का भी कोई ज़्यादा खास महंगा नहीं है। सीखने का अगर देखा जाए तो टोटल मोटा मोटी बीस से पच्चीस, बीस हज़ार रुपये समथिंग अप्रॉक्स में राउंड फिगर में खर्चा आता है और पूरा कंप्लीट कोर्स सीख करके आसानी से आप चले जाते हैं। और यहाँ पर मार्केट पड़ती है, यहाँ पर दूर दूर से लोग मोबाइल फ़ोन रिपेयर कराने के लिए आते हैं, तो आपको चालू मोबाइल फ़ोन में काम करने का मौका भी मिलता है, प्रैक्टिस करने का मौका मिलता है और ठीक करने का मौका मिलता है, ताकि सीखने के बाद आप थोड़ा सा काम भी कर सकते हैं और अपने हाथ को साफ भी कर सकते हैं। और हमारे पास पूरा 45 दिन का कोर्स है। 45 दिन के बाद भी अगर आपको कोई समस्या रह जाती है, कोई दिक्कत रह जाती है तो 2, 4, 5, 10 दिन रुकना चाहे तो रुक सकते हैं, लेकिन दोस्तों आप पूरा सीख करके ही जाएंगे। क्यों? क्योंकि आप मेरे पास आते हैं तो मैं आपको सिखा करके ही भेजूंगा। तो इस बात में वीडियो के में बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको इतना मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो आप भी सारी चीज़ों को समझें और कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत आती है, अगर मेरे लिए अगर हेल्प की कोई ज़रूरत होती है तो आप एक आवाज़ दें, आपको जो भी बोलेंगे आपको पूरा हेल्प मिलेगा और अच्छी तरीके से आपको गाइडेंस मिलेगा। और ट्रेनिंग से संबंधित कोई इंक्वायरी चाहिए तो आप।